नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना के प्रभाव के चलते कई सारी परीक्षाओं पर जो है वो खतरा मंडरा रहा है। और कल भी एक वीडियो आपको जारी की गई थी जिसमें आपको बताया गया था कि UPSSSC JUNIOR ASSISTANT की टाइपिंग और वीडियो का जो DOCUMENT VERIFICATION है उसको जो है टाल सकता है कुछ दिनों के लिए। तो अब खबर आ रही है UPSSSC की में जो है आज मीटिंग हुई थी, उसमें जो है अभी तक तो ये फाइनल हो गया है कि आईटीआई ने जो है वो टाइपिंग कराने से शायद मना कर दिया है या कोई भी जो भी दिक्कतें रही हों, क्योंकि कई सारे लोग आएँगे, चार हज़ार से ज़्यादा लोग आएँगे, वो कीबोर्ड को बार बार टच करेंगे और कई सारी चीज़ें होती हैं और कई सारे लोग इकट्ठा होंगे वहाँ पर, टाइपिंग भी कराने के लिए कई सारे स्टाफ लगेगा। तो इसलिए UPSSSC ने अभी इसकी नोटिस जारी हो जाएगी। UPSSSC ने जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग परीक्षा को जो है वो रद्द करने का निर्णय ले लिया है फ़िलहाल के लिए। नई तिथि जो इसकी होगी वो पंद्रह अप्रैल के बाद जो है वो हो सकती है, मतलब पंद्रह अप्रैल के बाद इसकी जो है नई तिथियाँ आ जाएंगी। अभी तो ये फ़िलहाल जो है वो रद्द कर दी गई है। VDO DOCUMENT VERIFICATION पर जो है निर्णय अभी होना बाकी है। Ninety nine point nine nine percent chances है कि VDO DOCUMENT VERIFICATION भी जो है वो अभी फ़िलहाल स्थगित किया जा सकता है। लेकिन अगर चूँकि लोग कम कम वहाँ पे गैदर होंगे, अगर ऐसा कोई आ, आ, कुछ इनको रास्ता निकलेगा, अगर आयोग अगर चाहेगा तो उसको DOCUMENT VERIFICATION करा सकता है। अभी फ़िलहाल इस पर निर्णय नहीं हुआ है DOCUMENT VERIFICATION होगा या नहीं होगा। तो आपकी जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग तो कैंसिल है, जो लोग घर से नहीं निकले वो अब रहने दें, आपको थोड़ी देर में नोटिस आपको जो है वो साइट पर आ जाएगी। UPPSC खंड शिक्षा अधिकारी जो है वो अप, जो परीक्षा है वो अपने निर्धारित समय पर बाईस मार्च को ही हो, होगी। UPPSC के अध्यक्ष प्रभात कुमार जी ने इस परीक्षा को टालना मतलब पोस्टपोन करने का जो है वो सिरे से उसको जो है वो खारिज कर दिया। उन्होंने बोला है कि जो है परीक्षा तो हम करवा के रहेंगे, जिसको देना हो दे, ना देना हो वो मत दे। तो इसलिए खंड शिक्षा अधिकारी की जिनकी जिनकी परीक्षा है फिलहाल ये परीक्षा भी जो है इसको रद्द करने के लिए कई बड़े स्तर पर जो है कई सारे लोगों ने मुख्यमंत्री जी से अपील की है कि इसको जो है रद्द किया जाए, और जहाँ तक मुख्यमंत्री कार्यालय इसका संज्ञान लेकर इस परीक्षा को फ़िलहाल के लिए स्थगित करने पर अंतिम निर्णय आयोग को देगा। तो अभी तो फ़िलहाल आज इसकी जो मीटिंग हुई है लोकसभा में उसमें इसको रद्द मतलब स्थगित नहीं किया गया है। एसएससी की सीएचएसएल परीक्षा जो है जो अट्ठारह मार्च से शायद शुरू हो रही है वो भी अपने निर्धारित समय पर होगी, उसको भी रद्द नहीं किया है, उसको स्थगित नहीं किया गया है, उसमें किसी प्रकार का डिले नहीं है। चूँकि वो परीक्षा ऑनलाइन है इसलिए एसएससी ने अपने जो जो ऑनलाइन सेंटर उनको कई सारे निर्देश भी जारी किए हैं। आप उसको लोग ये जो है combined higher secondary services tier one examination दो हज़ार उन्नीस है, इसमें बायोमेट्रिक आपका जो है वो नहीं लिया जाएगा। ये सत्रह मार्च से अट्ठाईस मार्च तक के बीच ये परीक्षा होगी, इसमें आपका बायोमेट्रिक नहीं लिया जाएगा, थंब इंप्रेशन जो है वो आपको देना पड़ेगा, बायोमेट्रिक नहीं लिया जाएगा।
ठीक है। और आपको जो है मास्क ले जाने की जो है आपको पूरी परमिशन होगी कि आप अपना मास्क जो है वो ले जा सकते हैं। केवल आपको जो फोटोग्राफ लेने के टाइम को मास्क को जो है हटाना पड़ेगा। और आप अपना खुद का हैंड सैनिटाइज़र और वाटर बोतल ले जा सकते हैं, लेकिन हैंड सैनिटाइज़र जो आप ले जाएँ वो आपका पॉकेट हैंड सैनिटाइज़र होना चाहिए, मतलब बहुत बड़ा ना हो। जो पॉकेट वाला हैंड सैनिटाइज़र आता है उसको आप ले जा सकते हैं। वाटर बोतल भी आप ले जा सकते हैं और आपको अपने पेन लाने की भी पूरी पूरी छूट है। इसके अलावा कमीशन ने जो है जहाँ जहाँ भी आपके ऑनलाइन टेस्ट होने हैं वहाँ पे keyboard, mouse, tablet, door handles etcetera जो आप जो कैंडिडेट बार बार टच करते हैं जिन चीज़ों को, उसको जो है सैनिटाइज़ करने के लिए नेसेसरी इंस्ट्रक्शन जो है वो दिए हैं। तो ये अपडेट रही दोस्तों जो है कोरोना के प्रभाव को लेकर इन सारी परीक्षाओं पर जो खतरा मंडरा रहा था। जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग को जो है रद्द का अभी आपको नोटिस कुछ देर में मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट VERIFICATION पर अभी निर्णय नहीं हुआ है, अगर उसका भी निर्णय हो जाता तो उसका भी जो है स्थगित किया जाएगा। खंड शिक्षा अधिकारी फिलहाल अपने निर्धारित समय पर होगी, SSC CHSL अपने निर्धारित समय पर होगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।